आप देख रहे हैं हिंदुस्तान न्यूज एंड टिप्स अक्टुबर 2019 में जब संयुक्तराष्ट महासबा में पाकिस्तान की इस्थाई परती निदी भारत कूट निदी के सामने ऐसा पल साबित हुई तो इमरान ने उनके चुटी करके उनकी जगह मुनीर अकरम को यह पद दिया था उस वक्त इमरान को लगा था मुनीर अकरम जैसा अनुभवी मदर साचाप यहाँ जरूर कमाल दिखाएगा क्योंकि अकरम को भारत के परती सक्त रुख के लिए जाना जाता था इससे पहले भी वे इस पद पर वरस 2002 से वरस 2008 के बीच रह चुके थी इसलिए पाकिस्तान दुआरा उनकी इस न्युक्ती पर खुब कदया दर्ते किया गया यानि यह दिखाने की कोशिस हुई की पाकिस्तान ने अपना तुरूप का पत्ता आगे कर दिया है और बेगम को वापस बुला लिया है लेकिन अपने पिछले कारियकाल की तरहे इस बार अकरम कोई करिस्मत नहीं कर पाई बल्कि पाकिस्तान के बाजे जरूर बजवा दिये है कल कस्मीर मुद्दे पर चीन के कंदे पर तैमंद रखकर आकरम ने सयुक्तराश सुरक्सा परिचद में ये मुद्दा उठाने की फिर से कोशिस की बगर अगस 2019 में मलिया लोदी के इस तरह के प्रियासों का जो हस्र हुआ था वैसा ही कुछ इस बार भी हुआ केवल चीन को छोड़कर सेश चारो इस्थाई सदश्च्वनी इसे भारत पाक का दिपक्ष मसला बता दिया पर मामला यहां तक नहीं है असली तैमंद कथा तो यही से शुरू होती है दरसल इमरान खान को लग रहा था कि 54 वर्षय मुनीर अकरम सईक्तुराष्ट महासबा के भारत में इस्थाई प्रतिनिदी सेद अकबुरुदीन का मजबूत विकल्प बन जाएंगे लेकिन इमरान भूल गया कि भारत की कूटनिती अब 2000 वाले दुसक वाली नहीं है जब पाकिस्तान के खिलाब बोलने से पहले वोटो को लेकर गनित भाग होते थी इधर तो हर कोई पाकिस्तान को ठोकने और मिटाने के लिए तैयार बैठा है ये भारत कूटनिती का ही कमाल है कि अब मुनीर अकरम को अपने तैमन बचाने मुश्किल हो रहे है भारत ने यूएन में भी अकरम की इतनी जबरस्त घेराबंदी कर दी है जिसके बाद यूएन की तो छोड़िये अंतराष्ट मीडिया तक उन्हें कोई भाव नहीं दे रही है वरस 1990 के दसक में भारत अंदुरुनी राजनिती में उल्जावा था अपने बलबूते सरकारों के ना होने से भारत विशुपटल पर कस्मीर मसले का बचाव दमदार तरीके से नहीं कर पाता था ये वे समय था जब पाकिस्तान विशुपटल पर भारत के खिलाप दुस परचार के मामले में भारी पड़ता था उस दोरान मुनीर अक्रम पाकिस्तानी प्रोपगेंडा की एहम कड़ी हुआ करते थी वे भारत के खिलाप दुस परचार के माहिर भी थी उन्होंने तब भारत के अंधरु निकले का फैदा उठाते हुए विशु समुदाय को पाकिस्तान के पक्स में लामबद करने में सफलता पाई थी लेकिन इस वक्त पाकिस्तान मोदी के जाल में फशा पड़ा है मोजूदा समय में पाकिस्तान पूरी दुनिया में अलग थलग पड़ चुका है ऐसे में इमरान को ख्वाब आया था कि मुनीर अकरम भारत के खिलाब उसका एहम प्रोपगेंडा टूल होंगे लेकिन मदर से में पढ़ाए गए सारे जूट भी मुनीर की लाज नहीं बचा सके हालत यह है कि मुनीर यूएन में दबने का पैसेंट बनकर बस सीट पर बैठे लबी-लंबी सासे खिशते रहते हैं कल जिस परकार यूएन में पाकिस्तान की फजियत हुई और पाक के कस्मीर प्रोगेंडों को जूते पड़े उसके बाद सैन्न परमुक कबर जावेद बाजवा और इमरान लोड़े ने मुनीर अकरम के विकल्प के रूब में तलास सुरू करती है कहा जाता है कि इमरान सरकार मुनीर अकरम को भी वापस बुलाने पर विचार कर रही है संबबता इमरान उनकी बढ़ती उमर और गिर्ते स्वास्त का वाला देकर उन्हें पजच छोड़ने को कह सकते है जबकि हकीकत यह है कि पिछले चार महिनों में अकरम अभी तक कोई कमाल नहीं दिखा सके है इस वक्त यूएन में उनके दोर के व्यों प्रतिनी दी भी नहीं है जिनसे उनके नीजी सम्मद्ध भी मजबूत हुआ करते थे यहां फिलाल भारत की कूटनीति का बोल बाला है भारत द्वारा सयुक्तराष्ट को उपलब्द कराए गए सोर पैनल और यहां होने वाली सभाओं में भारत ये लोकतंत्र का गुरुगान ज़्यादा है पाकिस्तान के विचारों को ना कोई सुनना चाता है ना कोई उसे लेकर गंभीर है सयुक्तराष्ट महसाबा में भारत की हैसियत इस समय इस्थाई सदस्य जैसी है जबकि पाकिस्तान के विशे में दुनिया उसे जूता मूल्क ज़्यादा समझती है क्योंकि मुनीर अक्रम भी मलिया लोदी के पद्चिनों पर ही चल रहे हैं वैसे भी पूरुम में उनकी प्रेमिका को लेकर अमरीका में जो आरोपन पर लगे थी वैच भी भी उनका पीछा नहीं छोड़ रही है खुद मुनीर अक्रम को भी लगता है कि भारत उस दोर का भारत नहीं है जब उन्होंने आसानी से दुनिया को उसके खिलाप कर दिया था यहां भारत के खिलाप दुनिया को एक जुट करने की तो छोड़िये पाकिस्तान की इज़त बचानी ही मुश्किल हो रही है संबब तक मुनीर अक्रम अब अधिक दिनों तक यूएन में भारत के खिलाप संगरस नहीं कर पाएंगे इमरान ने यदी उन्हें वापस बुलाने में देर की तो हो सकता है वे वापस पाकिस्तान ना आकर मोदी कूट निंदी के दबाब में कई हुरों की खोज में ना निकल जाए आसा है दोस्तों वीडियो पसंदा आगा आपसे सिगर बेठ होगी तब तक के लिए अनुमती दीजिए जै जवान जै किसान जै हिंद वन्दे बाप्रम